चलिए डिस्कस करते हैं अपना new topic that is statistics. Okay, last class में हमने डिस्कस करा था अपना सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम। आज स्टार्ट करेंगे अपना new chapter that is statistics. तो सबसे पहले हम बात करेंगे इस वीडियो में Basic Introduction की। ओके, फिर हम डिस्कस करेंगे इससे रिलेटेड क्वेश्चंस। तो यहाँ पे सबसे पहले हम डिफाइन करते हैं Statistics का मीनिंग क्या होता है हमारे पास। ठीक है, statistics is the area of study dealing with presentation, analysis and interpretation of data. यहाँ पे Statistics में हम किसकी बात करेंगे? यहाँ पे हम बात करेंगे प्रेजेंटेशन की, एनालिसिस की और इंटरप्रिटेशन किसका, डाटा का। ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करते हैं Statistics का मीनिंग क्लियर होना चाहिए। यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, किसी भी डाटा को प्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है, उसको एनालाइज कर रहे हैं, उसको इंटरप्रेट कर रहे हैं। प्रेजेंटेशन किस फॉर्म में हो सकता है, पिक्टोरियल प्रेजेंटेशन हो सकता है, ठीक है, या कोई भी आपके पास ग्राफ के थ्रू आप रिप्रेजेंट कर रहे हो, बार ग्राफ, हिस्टोग्राम, क्लियर, या फ्रीक्वेंसी पॉलीगन, तो वो सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। लेकिन मीनिंग की बात करें तो मीनिंग आपका यही है, Statistics में हम क्या कर रहे हैं, डाटा का रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है, किस फॉर्म में, वो हो सकता है आपका बार ग्राफ के थ्रू, हिस्टोग्राम के थ्रू, फ्रीक्वेंसी पॉलीगन, क्लियर, वो सारी चीज़ें। तो यहाँ पे सिर्फ हम क्या कर रहे हैं, प्रेजेंट कर रहे हैं डाटा को और उसको एनालाइज कर रहे हैं, एनालाइज कर रहे हैं, ठीक है, उसके बारे में स्टडी कर रहे हैं, इंटरप्रेट कर रहे हैं, ठीक है। इंटरप्रिटेशन मतलब जो एनालिसिस करके मतलब इंफॉर्मेशन कलेक्ट करी, ठीक है, मतलब इतनी स्टूडेंट्स की हाइट इतनी है, ठीक है, जैसे मोर देन 60 सेंटीमीटर कितने स्टूडेंट्स की हाइट है, 10 है। तो ये क्या है हमारे पास, एक डाटा कलेक्ट हो गया, ठीक है, एक इंफॉर्मेशन कलेक्ट हो गई, एक फैक्ट कलेक्ट हो गया। तो ये हमारे पास क्या है, स्टडी है, ठीक है, Statistics की। क्लियर। नेक्स्ट हम बात करते हैं डाटा क्या होता है हमारे पास। देखिए डाटा क्या है, कोई भी आपके पास जो इंफॉर्मेशन है, जो भी आपने कलेक्ट करी है इंफॉर्मेशन, ठीक है, इंफॉर्मेशन कलेक्ट करी, वो क्या हो गया डाटा, ठीक है, और set of given facts, data को आप डिफाइन कर सकते हो। ये क्या है हमारे पास, इंफॉर्मेशन है या set of given facts. Clear. Statistics क्या है, एरिया है स्टडी का, जहां पे आप डील कर रहे हो किससे रिलेटेड, प्रेजेंटेशन, ठीक, एनालिसिस, इंटरप्रिटेशन, किसका, डाटा का। नेक्स्ट हम बात करेंगे यहाँ पे जो हमारे पास डाटा है, ठीक है, वो टू टाइप्स का होता है, एक होता है प्राइमरी, एक होता है प्राइमरी, एक होता है सेकेंडरी। देखिए प्राइमरी में क्या होगा, आपके पास जो इंफॉर्मेशन है वो आपने खुद ही कलेक्ट करी, तो वो क्या हो गया, प्राइमरी हो गया, ठीक है। प्राइमरी डाटा क्या है, इन्वेस्टिगेटर खुद क्या कर रहा है, इन्वेस्टिगेट कर रहा है, मतलब उसके बारे में स्टडी कर रहा है, ठीक है, इंफॉर्मेशन खुद कलेक्ट कर रहा है, तो वो क्या है आपका इन्वेस्टिगेटर। इंफॉर्मेशन जब खुद कलेक्ट करेगा तो वो कौन सा डाटा है, प्राइमरी डाटा है, ठीक है। सेकेंडरी में क्या आ जाएगा आपके पास, जब इन्वेस्टिगेटर किसी के अदर इंफॉर्मेशन कलेक्ट करे। जैसे एग्जाम्पल लें हम, यहाँ पे किसी ने कोई वर्क करा, इंफॉर्मेशन कलेक्ट करी ए पर्सन ने, ठीक है, इंफॉर्मेशन कलेक्ट करी, और वो बी जो है इन्वेस्टिगेटर है वो क्या कर रहा है, उस इंफॉर्मेशन को ए ने जो कलेक्ट करी है उसके बारे में स्टडी कर रहा है, तो वो Statistics तो है लेकिन कौन सी क्लास का, सेकेंडरी डाटा का। उसमें क्या आ रहा है, सेकेंडरी डाटा आ रहा है, ठीक है, उसका जो इंफॉर्मेशन है वो सेकेंडरी है, क्लियर। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे एक और एग्जांपल हम लें, आपने पूरी स्टडी करी, ठीक है, तो उसमें आपने स्टडी क्या करा होगा, जो प्रेजेंटेशन होगी उसमें उसको आपने स्टडी करा, एनालाइज करा, देन इंटरप्रेट करा, ठीक है। नेक्स्ट सेकंड सोर्स है हमारे पास, हमने जो इंफॉर्मेशन है वो किसी अदर के थ्रू उसको कलेक्ट करा है, फॉर एग्जांपल इंटरनेट, न्यूज़पेपर, ठीक है, बुक, कोई भी अदर इंस्ट्रूमेंट जो इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहा है, तो वो क्या हो गया, सेकेंडरी डाटा, ठीक है। टू टाइप्स के डाटा है, एक प्राइमरी है, एक सेकेंडरी है। प्राइमरी में जो इन्वेस्टिगेटर है वो खुद इंफॉर्मेशन कलेक्ट करेगा, सेकेंडरी में जो इन्वेस्टिगेटर है वो किसी अदर के थ्रू जो इंफॉर्मेशन किसी अदर ने कलेक्ट करी होगी उसको क्या करेगा, कॉपी करेगा, तो वो क्या है, prime secondary data, clear. Next हमारे पास यहाँ पे बात आती है इंपॉर्टेंट टर्म्स है हमारे पास कुछ Statistics में जो आपके पास क्वेश्चंस में अप्लाई होंगी। फर्स्ट है रॉ डाटा, ठीक है। रॉ डाटा का मतलब क्या है, अनग्रुप डाटा। जैसे कोई भी आपके पास इंफॉर्मेशन है इस फॉर्म में दे दी, ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी, फिफ्टी, फिर नाइन, एट, सेवन इस फॉर्म में दे दिया है आपको डाटा। जैसे यहाँ पे हम नोट करते हैं इसको ट्वेंटी, सिक्सटी, फोर्टी, थर्टी, ठीक है, ट्वेंटी, वन, टू, थ्री, इस फॉर्म में आपको क्या दे दी गई, एक इंफॉर्मेशन दे दी गई, ठीक है। तो ये कैसा है आपका, रॉ डाटा है, इंफॉर्मेशन तो है, ठीक है, इंफॉर्मेशन तो है ये हमारे पास, लेकिन कैसी है, रॉ डाटा। ये क्या दे रखे हैं, सपोज कर लिए मार्क्स दे रखे हैं आपके, ठीक है, कोई भी सब्जेक्ट में आपके मार्क्स गिवन है, ठीक है, कितने स्टूडेंट्स हैं, three, three, six, eight, total students कितने, एट है, उनके ये मार्क्स आपको गिवन है। अब ये कैसे मार्क्स हैं आपके पास, रॉ डाटा की फॉर्म में, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे कोई भी अरेंजमेंट नहीं है। अरेंजमेंट कैसा होता है, या तो ऑर्डर इंक्रीजिंग हो या डिक्रीजिंग हो, ठीक है, मतलब असेंडिंग में हो या डिसेंडिंग में, या कोई भी आपके पास जो डाटा है अरेंज फॉर्म में नहीं है, तो ये कैसा है आपका रॉ डाटा और अनग्रुप डाटा। अनग्रुप डाटा का मतलब क्या है, जैसे ग्रुप का मतलब क्या होगा, हमने डिवाइड कर दिया है क्लास इंटरवल में, ठीक है, एट स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, उनके मार्क्स हैं, किसमें आ रहे हैं लाई, किसमें लाई कर रहे हैं, twenty, sixty, forty, thirty, twenty, one, two, three. हमने डिवाइड कर दिया अगर इस फॉर्म में zero to ten, ten to twenty, twenty to thirty, thirty to forty, forty to fifty, fifty to sixty, sixty to seventy, इस फॉर्म में, तो वो क्या हो जाता है आपका ग्रुप डाटा। अनग्रुप क्या है आपके पास, रॉ डाटा है, ठीक है, जो ग्रुप की फॉर्म में नहीं है, मतलब ना वहाँ पे आपका असेंडिंग ऑर्डर है, ना डिसेंडिंग ऑर्डर है, ना क्लास इंटरवल है, ये तीनों ही चीज़ें नहीं है, तो वो क्या हो गया आपका रॉ डाटा, ठीक है। नेक्स्ट आता है अरेंज डाटा। अरेंज किस फॉर्म में होगा, या तो आपको असेंडिंग में गिवन हो, किसमें गिवन हो, असेंडिंग में, या डिसेंडिंग में गिवन हो, ठीक है, दोनों कोई भी एक फॉर्म में अगर आपको गिवन है तो वो क्या होगा आपका, क्या होगा वो, वो होगा आपका डिसेंडिंग ऑर्डर, ठीक है, मतलब अरेंज डाटा होगा, वो अरेंज होगा किसी फॉर्म में, ओके। नेक्स्ट हमारे पास जो कॉन्सेप्ट है रेंज। रेंज क्या होती है हमारे पास, देखिए रेंज क्या है, Highest value minus lowest value, okay. Range क्या है हमारे पास, highest value minus lowest value. जैसे यहाँ पे आपके पास एक डाटा था, कौन सा डाटा, रॉ डाटा, इसमें हाईएस्ट वैल्यू क्या है, सिक्सटी है, और स्मॉलेस्ट क्या है, वन है, तो सिक्सटी माइनस वन क्या हो जाएगा हमारे पास, फिफ्टी नाइन। तो इस डाटा की जो हमारे पास रॉ डाटा था उसकी रेंज क्या आ गई, फिफ्टी नाइन। कैसे फाइंड करेंगे, highest minus lowest, clear. Next हमारे पास बात आती है क्लास इंटरवल। नेक्स्ट क्या है, क्लास इंटरवल। तो क्लास इंटरवल क्या होगा, जो आपके पास ग्रुप डाटा होता है वो किस फॉर्म में होता है, क्लास इंटरवल की फॉर्म में, ठीक है। जैसे यहाँ पे अनग्रुप डाटा था, या कोई क्लास इंटरवल नहीं था, अगर इसी को हम किस में अरेंज कर लें, क्लास इंटरवल में। जैसे एग्जाम्पल यहाँ पे आप ले लो zero to ten, ten to twenty, ठीक है, तो ये क्या दे रखे हैं आपको, क्लास इंटरवल दे रखे हैं, twenty to thirty, okay, thirty to forty, forty to fifty, fifty to sixty, sixty to seventy, ठीक है। तो ये हो गया आपका किस फॉर्म में, ग्रुप डाटा हो गया। और ग्रुप डाटा में क्या होगा, क्लास इंटरवल होगा, ठीक है, जिसमें क्या होगी, एक अपर लिमिट होगी जो राइट साइड होगी और एक होगी लोअर लिमिट, तो उसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट। तो क्लास इंटरवल क्या है, यहाँ पे हम जो भी आपके पास अनग्रुप डाटा होता है उसको अरेंज कर लेते हैं किसमें, ग्रुप्स में, इस फॉर्म में, इंटरवल की फॉर्म में, zero to ten, ten to twenty, या zero to five, five to ten, या zero to twenty, twenty to forty, इस फॉर्म में, क्लियर। नेक्स्ट है हमारे पास क्लास साइज। नेक्स्ट क्या है, क्लास साइज। अब क्लास साइज क्या है, ये जो क्लास इंटरवल था, ठीक है, इसमें अपर लिमिट और लोअर लिमिट को लेस कर देंगे, क्या कैलकुलेट होगा हमारे पास, क्लास साइज। तो ये तो हो गया हमारे पास जीरो टू टेन, ठीक है, ये क्या हो गया क्लास इंटरवल। अब इसमें टेन में से हम ज़ीरो को लेस करें, या ट्वेंटी में से टेन को लेस करें, या थर्टी में से ट्वेंटी को लेस करें, सेम वैल्यू होगी, वो क्या होगी, क्लास साइज। क्या होगी, क्लास साइज।
क्लियर, ये चीज़ विजिबल होगी आपको टेन टेन टेन, ठीक है। ये क्या रहेगा आपका, सेम रहेगा। क्लास लिमिट क्या है, क्लास लिमिट जो क्लास इंटरवल है हमारे पास zero to ten, ten to twenty, twenty to thirty, इसमें एक लिमिट होती है। क्लास इंटरवल में एक लिमिट है हमारे पास, वो क्या है, फिक्स है। जैसे लेफ्ट साइड क्या है, ज़ीरो है, राइट साइड क्या है, टेन, तो ये हो गई आपके पास लोअर लिमिट, इसको क्या कह दोगे आप, अपर लिमिट, ठीक है। तो लेफ्ट साइड को हम क्या कहते हैं, लेफ्ट जो लिमिट है हमारे पास, ठीक है, लेफ्ट क्लास इंटरवल क्या है हमारे पास, लोअर लिमिट, ओके, और राइट वाली जो होगी हमारे पास, राइट वाली वो क्या होगी आपके पास, राइट जो होगी क्लास इंटरवल की वो क्या होगी, अपर लिमिट, क्या होगी, अपर लिमिट, क्लियर। ये हो गई आपके पास क्लास की लिमिट ज़ीरो और लास्ट में टेन, ठीक है, ट्वेंटी और लास्ट में यहाँ पे थर्टी, ठीक है, थर्टी फोर्टी। अब आपको यहाँ पे साइज पूछ लिया गया, तो आपने क्या करा, अपर में से लोअर को लेस करा, अपर लिमिट में से लोअर लिमिट को लेस करा, तो क्लास लिमिट का वर्ड यूज हो गया, अपर लिमिट और लोअर लिमिट दो ही है हमारे पास, एक है अपर लिमिट राइट साइड वाली, लोअर लिमिट लेफ्ट साइड वाली, क्लियर। नेक्स्ट है हमारे पास क्लास मार्क। नेक्स्ट क्या है, क्लास मार्क। क्लास मार्क क्या होता है, मिड वैल्यू। जो भी क्लास इंटरवल की मिड वैल्यू होगी वो क्या होगा, क्लास मार्क। जैसे जीरो टू टेन है, क्लास मार्क कैसे, मिड वैल्यू कैसे कैलकुलेट करते हो आप, किसी भी, जैसे कोई नंबर है हमारे पास जीरो, इसकी जो लोअर लिमिट है, ठीक है, lower limit plus upper limit upon two, ये आ जाएगी आपके पास मिड वैल्यू। क्या होगी, mid value, clear. Upper limit क्या है, लोअर लिमिट क्या है जीरो, अपर लिमिट क्या है टेन अपॉन टू, क्या आ जाएगा फाइव। इसी तरीके से लोअर लिमिट क्या है टेन, अपर लिमिट क्या है ट्वेंटी, तो ten plus twenty upon two कितना आएगा fifteen, clear. Next twenty to thirty, lower limit क्या है ट्वेंटी, अपर लिमिट क्या है थर्टी अपॉन टू कितना आ गया thirty plus two twenty that is equals to fifty, fifty upon two twenty five. तो ये बात हो गई किसकी, क्लास मार्क की। क्लास मार्क कह लो आप या आपका मिड वैल्यू, किसकी, क्लास इंटरवल की। नेक्स्ट है हमारे पास फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी क्या है, जो क्लास इंटरवल में हमारे पास जो डाटा गिवन है, जो इंफॉर्मेशन गिवन है, वो क्या थी, मार्क्स थे ना, तो कितने टाइम उस पर्टिकुलर क्लास इंटरवल में रिपीट कर रहा है। जैसे जीरो टू टेन कितने स्टूडेंट्स हैं जिनके मार्क्स जीरो टू टेन लाई कर रहे हैं, ठीक है, जीरो टू टेन मार्क्स कितने स्टूडेंट्स के लाई कर रहे हैं, one two three, three students हैं और कोई नहीं है, तो यहाँ पे आपके पास फ्रीक्वेंसी क्या हो गई, थ्री। इसी तरीके से टेन टू ट्वेंटी कितने स्टूडेंट्स हैं यहाँ पे, टेन टू ट्वेंटी, ट्वेंटी काउंट नहीं होगा, ठीक है। टेन टू ट्वेंटी में आपका ट्वेंटी काउंट नहीं होगा, टेन टू ट्वेंटी में आपका टेन काउंट होगा, इलेवन ट्वेल्व, ठीक है, thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen twenty जो है आपका ट्वेंटी टू थर्टी के क्लास इंटरवल में काउंट होगा। इसी तरीके से टेन जो है आपका जीरो टू टेन में काउंट नहीं होगा, वो कहाँ काउंट होगा आपका टेन टू ट्वेंटी में। क्लियर? ये चीज़ आपको बिल्कुल बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर होनी चाहिए क्वेश्चंस के लिए। फ्रीक्वेंसी क्या है हमारे पास? Falling in a particular class, ठीक है, मतलब number of observation falling in a particular class. कोई भी आपके पास जैसे नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन क्या है हमारे पास थ्री है, ठीक है, तो तीन एक पर्टिकुलर क्लास में फॉल कर रहे हैं, वो कौन सी है? जीरो टू टेन, ठीक है। इसी तरीके से यहाँ पे कोई भी आपके पास गिवन नहीं है, टेन टू ट्वेंटी स्टूडेंट्स के कोई भी मार्क्स नहीं है, तो फ्रीक्वेंसी यहाँ पे क्या होगी? जीरो होगी। ये चीज़ क्लियर है, ठीक है। तो यहाँ पे नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन क्या है? जीरो है, क्योंकि यहाँ पे कोई भी फॉल नहीं कर रहा एक पर्टिकुलर क्लास में। वो पर्टिकुलर क्लास क्या है? Ten to twenty, ten to twenty, clear. Last है हमारे पास यहाँ पे क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी। ये सारी चीज़ें आपको क्लियर होंगी। Range, upper limit minus, sorry highest value minus lowest value, यही होती है upper limit, sorry range. Range क्या होती है? Highest value minus lowest value, मतलब जो भी डाटा हमारे पास गिवन है उसमें हाईएस्ट वैल्यू सिलेक्ट करिए, लोवेस्ट वैल्यू सिलेक्ट करिए, सब्ट्रैक्ट कर दिए हाईएस्ट में से लोवेस्ट, क्या आ जाएगी रेंज। क्लास इंटरवल क्या है? जो हमारे पास ग्रुप डाटा होगा उसको हम किस में रिप्रेजेंट करेंगे? क्लास इंटरवल में, zero to ten, ten to twenty, twenty to thirty, इस फॉर्म में। क्लियर। नेक्स्ट है क्लास साइज। क्लास साइज क्या होता है? अपर में से हम लोअर लिमिट को लेस कर देंगे, क्या आ जाएगा? Size, class size. Clear. Next है क्लास मार्क। क्लास मार्क या मिड वैल्यू, अपर लिमिट और लोअर लिमिट को ऐड करेंगे और टू से डिवाइड करेंगे। नेक्स्ट है फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी क्या है? एक पर्टिकुलर क्लास इंटरवल में कितने नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन फॉल कर रहे हैं। जैसे यहाँ पे जीरो टू टेन मार्क्स कितने स्टूडेंट्स के लाई कर रहे हैं? थ्री, तो थ्री क्या हो गई उसकी फ्रीक्वेंसी। नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन कितने? थ्री है, ठीक है, जो एक पर्टिकुलर क्लास इंटरवल में फॉल कर रहे हैं जीरो टू टेन में। इसी तरीके से नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन जीरो है किस पर्टिकुलर क्लास इंटरवल में? यहाँ पे टेन टू ट्वेंटी, जहाँ पे आपके पास कोई भी नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन नहीं है। क्लियर। नेक्स्ट है हमारे पास यहाँ पे क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी। क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी क्या होती है हमारे पास, इसको डिस्कस अगर हम करें, जैसे ये हमारे पास एक फ्रीक्वेंसी दे रखी है, यहाँ पे हम नोट करते हैं इसको फ्रीक्वेंसी और एक है क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी आपको गिवन है, सपोज कर लीजिए जीरो टू टेन, ठीक है, वन स्टूडेंट्स के मार्क, वन स्टूडेंट के मार्क्स लाई कर रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे टू, यहाँ पे वन, यहाँ थ्री, मतलब zero to ten, ten to twenty, twenty to thirty, thirty to forty, forty to fifty, इस फॉर्म में। ओके, अब देखिए यहाँ जो फ्रीक्वेंसी है वो कोई ऑर्डर में अरेंज नहीं है, फ्रीक्वेंसी भी एक ऑर्डर में अरेंज होती है, वो क्या है? क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी। मतलब फ्रीक्वेंसी को जब आप एक पर्टिकुलर ऑर्डर में अरेंज करो वो क्या हो जाएगी आपके पास? Cumulative frequency. क्लियर। वो कैसे करोगे आप? फ्रीक्वेंसी गिवन है, नॉर्मल फ्रीक्वेंसी वन है स्टार्टिंग में, नेक्स्ट क्या होगा, one plus two that is three. Next क्या होगा, three plus one that is four. Next क्या होगा, four plus three seven. Next क्या होगा, सेवन प्लस फोर इलेवन, ठीक है। अच्छा, हमेशा याद रखिए जो फ्रीक्वेंसी का सम होगा, ठीक है, वो इक्वल होगा किसके, लास्ट जो होगी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, जो भी क्लास इंटरवल के सामने जो भी आपके पास लास्ट फ्रीक्वेंसी होगी। ऐसा नहीं क्लास इंटरवल के सामने हो फ्रीक्वेंसी, आपके पास कोई भी आपके पास इंडिविजुअल सीरीज दे दी, ठीक है, मतलब डाटा आपके पास इस फॉर्म में गिवन है, जैसे टू स्टूडेंट्स के मार्क्स लाई कर, टू स्टूडेंट्स के मार्क्स हैं फोर्टी इस फॉर्म में, ठीक है, फोर्टी मार्क्स हैं टू स्टूडेंट्स के, फिफ्टी मार्क्स हैं थ्री स्टूडेंट्स के, तो ये भी तो हमारे पास एक डाटा गिवन है, लेकिन वो ग्रुप नहीं है, ठीक है, वो कैसा नहीं है आपका ग्रुप, क्लियर। नेक्स्ट हमारे पास आती है यहाँ पे बात क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, आपको क्लियर है, या तो ऑर्डर कैसा हो, असेंडिंग हो, देखिए वन है, थ्री है, फोर है, ठीक है, नेक्स्ट सेवन है, नेक्स्ट इलेवन है, तो इंक्रीज हो रहा है ना, तो ऑर्डर कैसा हो गया, असेंडिंग हो गया, कैसा हो गया, असेंडिंग, क्लियर। इसी तरीके से डिसेंडिंग भी हो सकता है, डिसेंडिंग भी हो सकता है, मतलब डिसेंडिंग के लिए हमें ओजाइव का भी कॉन्सेप्ट क्लियर करना होगा, ठीक है। अभी बस आप इतना याद रखो, फ्रीक्वेंसी, नॉर्मल फ्रीक्वेंसी जहां कोई भी अरेंजमेंट नहीं है, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी में ऐड होती जाएगी वैल्यू, क्या होगी, ऐड होगी, ठीक है। अब जब हम ओजाइव ड्रॉ करेंगे क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी का, तो वहां पे हम डिस्कस करेंगे, ये पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। नेक्स्ट हमारे पास बात आती है ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ डाटा, ठीक है। अभी हमने देखा था हमारे पास प्रेजेंटेशन, प्रेजेंटेशन Statistics का यही कॉन्सेप्ट है ग्राफिकल, ठीक है। तो यहाँ पे आपको रिप्रेजेंट करना है डाटा को, इंफॉर्मेशन को किसमें, ग्राफ में। अब वो ग्राफ आपका बार ग्राफ हो सकता है, बार ग्राफ, हिस्टोग्राम हो सकता है, फ्रीक्वेंसी पॉलीगन हो सकता है, ओजाइव हो सकता है, ठीक है। ओजाइव भी आपका इसी वीडियो में डिस्कस हो जाएगा। तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे बार ग्राफ की। बार ग्राफ अगर बात करें, कोई आपके पास इंफॉर्मेशन इस फॉर्म में गिवन है, जैसे एग्जाम्पल हमने ली थी twenty students, twenty marks two students के, थर्टी मार्क्स फोर स्टूडेंट्स के, फोर्टी मार्क्स फाइव स्टूडेंट्स के, इस फॉर्म में, ठीक है। तो वहाँ पे आप क्या करोगे, जो भी आपके पास है इंटरवल, ठीक है, आप क्या करोगे, इंटरवल की फॉर्म में रखो, किस तरीके से, ज़ीरो टू टेन, ठीक है, टेन टू ट्वेंटी, तो ज़ीरो टू टेन मार्क्स आपके पास है टू स्टूडेंट्स के, टेन टू ट्वेंटी मार्क्स हैं थ्री स्टूडेंट्स के, थर्टी टू फोर्टी, इस तरीके से आपको गिवन है। मतलब कैसा होगा आपका क्लास इंटरवल की फॉर्म में। पहले तो डाटा कैसा हो, क्लास इंटरवल, देन हम क्या करेंगे, अरेंज करेंगे। क्या करेंगे, अरेंज, क्लियर। तो ये है ज़ीरो, ये है टेन आपका, ये है ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी। तो zero to ten, ten to twenty, twenty to thirty, thirty to forty. और ये वाई एक्सिस में हम क्या शो कर देंगे, फ्रीक्वेंसी शो कर देंगे। ओके, वाई एक्सिस में हम क्या शो कर देंगे, फ्रीक्वेंसी शो कर देंगे, क्लियर।
तो यहाँ पे वन टू डाटा आपके पास इस फॉर्म में ही तो है ट्वेंटी फोर्टी सिक्सटी एट्टी, मतलब ट्वेंटी मार्क्स जो है कितने स्टूडेंट्स के थे हमारे पास, ये थे आपके पास, ठीक है, टू स्टूडेंट्स के। इसी तरीके से फोर्टी मार्क्स कितने स्टूडेंट्स के थे, थ्री स्टूडेंट्स के, ठीक है। ये एक रफ इमेज हम लेके चल रहे हैं किसकी, बार ग्राफ की। सिक्सटी मार्क्स कितने स्टूडेंट्स के थे हमारे पास, सिक्सटी मार्क्स ये थे आपके पास थ्री स्टूडेंट्स, सेम सपोज कर लेते हैं, ठीक है। तो ये तो बात हो गई किसकी, बार ग्राफ की, जहाँ पे आपके पास गिवन था ट्वेंटी स्टूडेंट्स और ट्वेंटी स्टूडेंट्स के मार्क्स हैं, मतलब ट्वेंटी मार्क्स जो हैं टू स्टूडेंट्स के इस फॉर्म में, ठीक है, थ्री स्टूडेंट्स के मार्क्स थर्टी स्टूडेंट्स के इस फॉर्म में आपको डाटा जब गिवन होगा तो उसको आप बार ग्राफ के थ्रू रिप्रेजेंट कर लोगे, ठीक है। और यहाँ पे आपके पास किस तरीके से शो होगा, ये रेक्टेंगल शो होंगे, रेक्टेंगल बार होंगे, जिसमें आपके पास इंफॉर्मेशन एक्स एक्सिस पे आपको इंफॉर्मेशन क्लास, मतलब वो जो डाटा हमारे पास गिवन था ट्वेंटी, ठीक है, ट्वेंटी मार्क्स और फोर्टी मार्क्स, तो ये क्या है आपके पास डाटा है, ठीक है। और ये कैसा है, अनग्रुप डाटा, कैसा है, अनग्रुप, मतलब क्लास इंटरवल में नहीं है। तो ये बार ग्राफ के आपके पास ये कॉन्सेप्ट होता है कि यहाँ पे आपके पास इक्वल डिस्टेंस पे बार होंगे, इक्वल डिस्टेंस पे मतलब वन वन यूनिट का गैप होगा, ठीक है। कंटिन्यूस नहीं हो सकते। कंटिन्यूस कब होंगे, जब क्लास इंटरवल होगा। तो क्लास इंटरवल जो कॉन्सेप्ट है ना हमारे पास, ये जो क्लास इंटरवल यहाँ पे गिवन है zero to ten, ten to twenty, वो कहाँ अप्लाई होगा, हिस्टोग्राम में अप्लाई होगा, ठीक है। डिफरेंस क्लियर है। यहाँ डाटा कैसा है, अनग्रुप है, एक वाई एक्सिस पे आप क्या करोगे, यहाँ पे प्लेस करोगे अपनी फ्रीक्वेंसी, और एक्स एक्सिस पे जो भी आपके पास गिवन होगा, जैसे कोई भी पर्टिकुलर टॉपिक पे जो भी बात हो रही होगी, तो यहाँ पे क्या हो रही है, मार्क्स के बेसिस पे बात हो रही है, तो मार्क्स हम एक्स एक्सिस पे शो करेंगे और उसकी वैल्यूज, मतलब कितने स्टूडेंट्स के मार्क्स हैं, तो वो क्या है उसकी फ्रीक्वेंसी, तो उसको हम शो करेंगे वाई एक्सिस में। नेक्स्ट हमारे पास है हिस्टोग्राम। हिस्टोग्राम में हम क्या कर रहे हैं, हिस्टोग्राम में हम डाटा ही रिप्रेजेंट कर रहे हैं, लेकिन वो डाटा कैसा है आपका, क्लास इंटरवल की फॉर्म में, मतलब जो अनग्रुप था उसको हमने रिप्रेजेंट कर लिया ग्रुप डाटा में, ठीक है। और ग्रुप डाटा को हमने रिप्रेजेंट कर दिया किसमें, कंटिन्यूअस क्लास इंटरवल में। क्लियर। जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल लें, ये डाटा है हमारे पास zero to ten, ten to twenty, twenty to thirty, thirty to forty. ये डाटा क्या था, ये वाला, कौन सा, बार ग्राफ वाला, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे क्लास इंटरवल किसमें यूज करेंगे, हिस्टोग्राम में, तो इसको हम ड्रॉ करते हैं। ये है zero, ten, twenty, thirty, forty, ठीक है। ये सब हम क्यों कर रहे हैं, मतलब ये ग्राफ ड्रॉ क्यों कर रहे हैं, इजीली आप क्या कर सकते हो, इसको इंटरप्रेट कर सकते हो, ठीक है, किसी को एक्सप्लेन कर सकते हो ये जो इंफॉर्मेशन है बार ग्राफ के थ्रू। क्लियर। एक होता है नंबर की फॉर्म में हमने टेबल ड्रॉ कर दी, ठीक है, मतलब फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल आपके पास गिवन है, उसमें क्या होगा, जो भी आपके पास मार्क्स हैं और स्टूडेंट्स हैं उसको शो कर दिया, तो वो तो हो गई टेबल। एक हो गया पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन। तो बार ग्राफ क्या है आपका, पिक्चर के थ्रू रिप्रेजेंट कर रहे हो आप, ग्राफ के थ्रू। क्लियर। इसी तरीके से नेक्स्ट है हमारे पास यहाँ पे हिस्टोग्राम। हिस्टोग्राम में क्या होगा, ये आपके पास क्लास इंटरवल होगा, क्लास इंटरवल, ओके, तो ये हो जाएगी वैल्यू आपके पास जीरो टू टेन। कितने स्टूडेंट्स हैं, सपोज कर लिए वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, ठीक है, इस फॉर्म में आपको फ्रीक्वेंसी गिवन है। यहाँ पे भी जो एक होगा आपके पास जो भी पर्टिकुलर टॉपिक है, मार्क्स है, ठीक है, हाइट है, या कोई भी पर्टिकुलर, कोई भी किसी भी टॉपिक पे जो भी बात हो रही हो उसको हम एक्स एक्सिस पे शो कर लेंगे, और उसकी जो वैल्यूज होंगी, मतलब उसकी जो फ्रीक्वेंसी होगी, उसके नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन होंगे, उसको वाई एक्सिस पे, ठीक है। तो जीरो टू टेन ये हो जाएगा one student, ten to twenty three student, ठीक है, ये हम सपोज करके चल रहे हैं, और twenty to thirty two students, और thirty to forty five students, five students. Clear. तो ये क्या हो गया हमारे पास, ये हो गया हिस्टोग्राम। क्या हो गया, हिस्टोग्राम, ओके। और ये क्या है, बार ग्राफ। ये क्या है, बार ग्राफ। तो यहाँ पे दोनों में डिफरेंस क्लियर है, इसमें इंफॉर्मेशन रिप्रेजेंट कर रहे हैं, इसमें भी इंफॉर्मेशन रिप्रेजेंट कर रहे हैं, मतलब डाटा रिप्रेजेंट कर रहे हैं, लेकिन यहाँ क्या है आपके पास, क्या दे रखा है, गैप दे रखा है, यहाँ पे कोई भी गैप नहीं है आपका, ठीक है। ये डिफरेंस इसमें फिगर में अगर आप देखो, यहाँ गैप है, क्यों गैप है, क्योंकि ये कोई आपके पास कंटिन्यूअस तो दे नहीं रखा, यहाँ पे आपको किस फॉर्म में दे रखा है, अनग्रुप फॉर्म में, ठीक है, ट्वेंटी फोर्टी सिक्सटी इस फॉर्म में। जब ग्रुप फॉर्म कर लोगे आप तो वो क्या हो जाएगा, हिस्टोग्राम, ओके। नेक्स्ट हमारे पास है, तो हिस्टोग्राम क्या है, graphical representation of a frequency distribution in the form of rectangle with class interval as base, ठीक है, जैसे मैंने आपको बताया क्लास इंटरवल को बेस में, फ्रीक्वेंसी एज हाइट, ठीक है, फ्रीक्वेंसी को कहाँ ले लेंगे, परपेंड वाई एक्सिस पे, ठीक है। There being no gap between any two successive rectangle, मतलब यहाँ पे आपके पास हिस्टोग्राम में कोई भी गैप नहीं होगा, दो जो एक के बाद एक जो रेक्टेंगल है, ठीक है, रेक्टेंगुलर बार है, उसमें आपके पास कोई भी यहाँ पे गैप नहीं होगा। नेक्स्ट आता है हमारे पास फ्रीक्वेंसी पॉलीगन। फ्रीक्वेंसी पॉलीगन क्या है, हमने हिस्टोग्राम पहले ड्रॉ करा, फ्रीक्वेंसी पॉलीगन ड्रॉ करने के लिए हमें हिस्टोग्राम ड्रॉ करना है। देन जो मिड वेल मिड पॉइंट होते हैं किसके, हिस्टोग्राम के, जैसे ये हमारे पास हिस्टोग्राम ड्रॉ, ठीक है, इसके जो मिड पॉइंट्स है, ये मिड इसको ज्वाइन कर लिया हमने, क्लियर, और इसको फ्री हैंड हमने क्या कर लिया, ड्रॉ कर लिया, ठीक है। तो वो क्या होगा हमारे पास, it is obtained by joining the midpoint of the upper side of the adjacent rectangle of the histogram by means of line segment, ठीक है। स्ट्रेट लाइन भी आप ड्रॉ कर सकते हो। तो यहाँ पे क्या हुआ, हिस्टोग्राम ड्रॉ करके कंटिन्यूस क्लास इंटरवल जब होगा, हिस्टोग्राम मतलब क्लास इंटरवल जब होगा आपके पास, तो हिस्टोग्राम ड्रॉ करा हमने, ठीक है। हिस्टोग्राम ड्रॉ करने के बाद हमने क्या करा, उसको उसकी मिड वैल्यूज जो टॉप साइड है उसको मिड वैल्यूज को ज्वाइन कर दिया, तो वो क्या हो गया आपका फ्रीक्वेंसी पॉलीगन। क्या शो कर रहा है, फ्रीक्वेंसी पॉलीगन। ओके, नेक्स्ट आता है हमारे पास ओजाइव। नेक्स्ट क्या है, ओजाइव। तो ओजाइव क्या है, फ्रीक्वेंसी देख ली हमने, फ्रीक्वेंसी की बात क्लियर है। क्लास इंटरवल को भी हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं ग्राफ में, इसमें यूज हो रहा है, ठीक है, हिस्टोग्राम में। अब देखिए, अब बात आती है ओजाइव की। ओजाइव क्या है, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी को जब आप ले रहे हो, ठीक है, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी का ग्राफ, एक तरीके से आप क्या कह सकते हो, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी का graph. Mark upper class limit, ठीक है, along X axis and cumulative frequency along Y axis. Plot these point and join them to curve to get a curve called ogive, ठीक है। यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, जो क्लास क्लास लिमिट है हमारे पास, मतलब क्लास इंटरवल है, उसकी जो अपर लिमिट है, अपर लिमिट उसको क्या कर रहे हैं, मार्क कर रहे हैं एक्स एक्सिस पे, और वाई एक्सिस पे हम क्या मार्क कर रहे हैं, फ्रीक्वेंसी। मतलब यहाँ पे जो भी क्लास इंटरवल गिवन है उसमें हमने अपर लिमिट लिया, अपर लिमिट, ठीक है, उसको मार्क करा एक्स एक्सिस पे 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, क्लियर। और जो फ्रीक्वेंसी है इसकी उसको मार्क करा कहाँ पे, उसको मार्क करा हमने वाई एक्सिस पे। तो वो जब आप ज्वाइन करोगे, ठीक है, उसको जब आप ज्वाइन करोगे, प्लॉट करोगे, तो वो क्या फॉर्म करेगा आपका, ओजाइव। क्या फॉर्म करेगा, उन पॉइंट्स को जब प्लॉट करोगे आप तो वो क्या फॉर्म करेगा आपका, ओजाइव, ठीक है। तो ओजाइव कर्व आपका मतलब क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी कर्व या ओजाइव कर्व, दो फॉर्म, टू फॉर्म में होता है आपका। एक होता है मोर देन, ठीक है, एक होता है लेस देन। तो मोर देन लेस देन आगे की बात है, सिर्फ आपको यहाँ तक क्लियर होना चाहिए। अपर लिमिट लिया है, क्लियर, 10, 20, 30, 40, 50, फ्रीक्वेंसी, ठीक है, प्लॉट कर दी, तो क्या फॉर्म हो गया आपका यहाँ पे, ये हो गया आपका ओजाइव, क्लियर। लेस देन होता है एक आपका, एक होता है मोर देन, तो ये हो जाएगा आपका less than curve, less than curve, और एक होगा मोर देन कर्व, ठीक है, मोर देन ओजाइव इस फॉर्म में लिख सकते हैं, more than ogive, less than ogive, क्लियर। बस वहाँ पे क्या होता है, क्लास इंटरवल का अपर लिमिट लेते हैं, मोर देन लेस देन में लोअर लिमिट लेते हैं। फ्रीक्वेंसी अपर लिमिट में इसी फॉर्म में रहती है जैसे मैंने आपको बताया, थ्री फोर फाइव ऐड करते जाएंगे, मतलब असेंडिंग ऑर्डर में। और जो आपके पास जब लोअर लिमिट लेंगे तो डिसेंडिंग ऑर्डर में लेंगे, ठीक है, जो मैंने आपको बताया था डिसेंडिंग ऑर्डर में लेंगे, मतलब स्टार्ट कहाँ से होगी आपके पास, जो फाइनल वैल्यू फ्रीक्वेंसी की गिवन होगी सम की, उससे हम फाइंड करेंगे अपने डिसेंडिंग ऑर्डर। क्लियर। तो वो कैसे फाइंड करेंगे वो सब हम डिस्कस करेंगे। ये हमारा Basic Introduction कंप्लीट हुआ, ठीक है। अब एक और टॉपिक है हमारा, किससे related, measure of central tendency, उसको और डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो इस बोर्ड को हम इरेज करते हैं, नेक्स्ट बोर्ड में हम डिस्कस करेंगे मेजर्स ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी। तो अब डिस्कस करते हैं हम अपना topic measure of central tendency. Measure of central tendency, ठीक है। तो डिस्कस करते हैं सेंट्रल टेंडेंसी को आप मेजर करोगे। फर्स्ट है मीन, ठीक है, नेक्स्ट है मीडियन और लास्ट है हमारे पास मोड। अगर आपको सेंट्रल टेंडेंसी को मेजर करना है, मतलब कोई भी डाटा आपके पास गिवन है, ठीक है, उसकी सेंट्रल टेंडेंसी चेक करनी है, मतलब आपको उसका मीन फाइंड करना है, मीडियन फाइंड करना है या मोड फाइंड करना है, कोई भी आपको वैल्यू फाइंड करनी होगी। क्लियर। सेंट्रल टेंडेंसी को मेजर करने के लिए यही तीन आपके पास फॉर्म है, या तो मीन कैलकुलेट कर लो उसकी सेंट्रल टेंडेंसी मेजर, या मीडियन कैलकुलेट कर लो, या मोड कैलकुलेट कर लो, ठीक है। मीन होता क्या है, मीन क्या होता है, एवरेज। मीन क्या होता है, एवरेज। एवरेज का मतलब क्या होता है, सबका sum upon total number of observation, ये होता है मीन, ठीक है। एक एवरेज हम कैलकुलेट करते हैं इसमें। नेक्स्ट है हमारे पास मीडियन। मीडियन भी क्या है, सेंट्रल टेंडेंसी को मेजर करने के लिए हम मीडियन कैलकुलेट करते हैं। इसमें क्या करेंगे हम, इसमें हम फाइंड करेंगे मिडिल वैल्यू। क्या फाइंड करेंगे, मिडिल वैल्यू, किसमें, मीडियन में। क्लियर। तो सेंट्रल टेंडेंसी मेजर होगी किसके थ्रू, मिडिल वैल्यू के थ्रू। जो भी डाटा होगा उसका मिडिल वैल्यू चेक करेंगे, मीडियन चेक करेंगे, वो क्या है, measure of central tendency. Last है मोड। मोड क्या होगा, most frequently ऑब्जर्वेशन, ठीक है, या आप कह सकते हो मैक्सिमम नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन, ठीक है, मतलब जिसकी फ्रीक्वेंसी मैक्सिमम होगी वो उसका मोड है, ठीक है। उस डाटा का मोड क्या होगा, जो कोई भी आपके पास ऑब्जर्वेशन, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन उसका क्या है, सबसे हाई है, तो उसका मोड आपके पास क्या हो जाएगा। जैसे यहाँ पे ट्वेंटी मार्क्स हैं, थर्टी मार्क्स हैं, फोर्टी मार्क्स हैं, सिक्सटी मार्क्स हैं, क्लियर। इसमें टू मार्क्स टू स्टूडेंट्स के, थ्री स्टूडेंट्स के, यहाँ पे फोर है और यहाँ पे वन है, क्लियर। मोड क्या है इसका, सबसे ज़्यादा कौन है, फोर्टी मार्क्स आ रहे हैं, कितने स्टूडेंट्स के, फोर, तो फोर्टी क्या हो गया इसका मोड हो गया, क्लियर। नेक्स्ट आती है बात हमारे पास, ये तो आपके पास मोड की बात हो गई, most frequently observation, median, middle value, mean, average, clear. तो ये हो गया मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी। अब बात करते हैं कैसे आप कैलकुलेट करोगे किसी भी मीन, किसी भी डाटा का मीन, मीडियन या मोड। मीन की अगर बात करें, मीन आपके पास तीन मेथड से कैलकुलेट कर सकते हो आप मीन को, direct method, assume mean method, okay, assume mean method और शॉर्टकट मेथड, और शॉर्टकट मेथड, ठीक है। या तो एज्यूम मीन मेथड कर लिए या शॉर्टकट मेथड। लास्ट है स्टेप डेविएशन, लास्ट क्या है, step deviation, okay. Direct, assume mean method या शॉर्टकट मेथड और लास्ट स्टेप डेविएशन मेथड। देखिए डायरेक्ट मेथड में हम क्या करेंगे, जो भी ऑब्जर्वेशन है उसका सम करेंगे, मतलब अगर आपको फॉर्मूला यहाँ पे देखना है, summation of x upon summation of f, total observation का sum upon total number of observation का सम, क्या हो जाएगा, मीन कैलकुलेट इस फॉर्मूले के through, summation of x upon summation का मतलब क्या है, sum of all values of x, ठीक है। एक्स क्या है यहाँ पे, ये मार्क्स है हमारे पास, ठीक है, मतलब जो भी आपके पास गिवन है डाटा ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी, ये मार्क्स हैं, हाइट भी हो सकती है, ठीक है, इस तरीके से। नेक्स्ट है assume mean method. Assume mean method का फॉर्मूला क्या है, शॉर्टकट मेथड का फॉर्मूला क्या है, A assume value plus summation of F D upon summation of F, ये है हमारे पास एज्यूम मीन मेथड, ठीक है। डी क्या है, डेविएशन, डी क्या है, डेविएशन, ठीक है, मतलब एक्स में से हम ए को लेस कर देंगे, तो वो सब हम क्वेश्चन में डिस्कस करेंगे। अभी आपको सिर्फ फॉर्मूले से मतलब है। ए क्या है, assume value plus summation of F D upon summation of F, F का समेशन और एफ इंटू डी का समेशन और ए की वैल्यू, क्लियर। जैसे यहाँ पे हमें ए की वैल्यू फाइंड करनी है, ठीक है, इस फॉर्म में आपको गिवन है twenty, thirty, forty, fifty, seventy, ten, twenty, ठीक है। इसमें एक ही वैल्यू फाइंड करनी है, तो सबसे बेस्ट ऑल्टरनेटिव यहाँ पे क्या होगा आपका, जो मिड वैल्यू है यहाँ पे one two three four five six seven, seven है तो थ्री थ्री का गैप करिए यहाँ पे थ्री, ठीक है, डाउन साइड अप साइड से थ्री, मिड वैल्यू क्या आ गई फिफ्टी, तो फिफ्टी क्या है, ए है एज्यूम वैल्यू, ठीक है, उसको यहाँ पुट कर देंगे। लेकिन आप कोई भी वैल्यू सिलेक्ट कर सकते हो, ट्वेंटी भी कर सकते हो, थर्टी भी कर सकते हो, फोर्टी भी कर सकते हो, लेकिन बेस्ट क्या है हमारे पास यहाँ पे सिलेक्ट करना, फिफ्टी मिड वैल्यू को, क्लियर। तो A plus summation of F D upon summation of F, D क्या है, एक्स माइनस ए, डी क्या होगा, डेविएशन, ये क्या है एक्स, ट्वेंटी में से फिफ्टी को लेस करेंगे, ट्वेंटी माइनस फिफ्टी क्या होगा, minus thirty, thirty minus fifty minus twenty, forty minus fifty minus ten, ठीक है, seventy minus fifty, sorry fifty minus fifty zero. तो ये क्या है हमारे पास, डेविएशन है, deviation is equals to X minus A. इस डी को एफ से मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ जो फ्रीक्वेंसी गिवन होगी एफ डी आ जाएगा, उसका sum upon summation of F plus A, इसको ऐड कर देंगे, क्या कैलकुलेट होगा, मीन। तीनों में से रिजल्ट सेम आना है, सेम वैल्यू आएगी आपके पास, डिफरेंट नहीं होगा मीन, क्लियर। तीनों से मीन ही कैलकुलेट होगा और वैल्यू क्या होगी आपके पास, सेम, क्लियर। नेक्स्ट है हमारे पास step deviation method. Step deviation में क्या होगा आपके पास, स्टेप डेविएशन में यही सेम फॉर्मूला है हमारे पास, A plus summation of F U upon summation of F, बस यहाँ पे क्या आ गया यू इंटू हाइट, हाइट और हो गया यहाँ पे ऐड। देखिए आप यू का मतलब क्या है, ये क्या कैलकुलेट हुआ था हमारे पास, यहाँ पे आपके पास ये कैलकुलेट हुई थी एफ, ठीक है, इसमें से आपने क्या करा, डी को, मतलब जो डेविएशन कैलकुलेट हुआ है एक्स माइनस ए के थ्रू कैलकुलेट हुआ, इसमें से आपने कॉमन वैल्यू से डिवाइड कर दिया। कॉमन वैल्यू क्या है यहाँ पे, टेन ही तो नजर आ रही है अभी आपको, ठीक है, या फाइव होगी, तो टेन से डिवाइड कर दिया इस फॉर्म में, तो टेन क्या है हमारे पास, टेन कॉमन वैल्यू है, तो डी अपॉन, मतलब यहाँ पे आपके पास जब आपके पास स्टेप डेविएशन मेथड अप्लाई कर रहे हो तो आप क्या करोगे, डी अपॉन एच, ये किसके इक्वल होता है, यू के, किसके इक्वल होगा, यू के, डी अपॉन एच यू के इक्वल होगा। यू क्या है हमारे पास, ये वैल्यू है। अब यहाँ पे हाइट से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, हाइट क्या है, यही जो आपके पास हाइट दे रखी है, क्लियर, जैसे आपने जो कॉमन वैल्यू ली उसी से आपने मल्टीप्लाई कर दिया, क्लियर, तो ये आपके पास कैंसिल हो जाएगी, ओवरऑल रिजल्ट आपका यही होगा एज्यूम मीन मेथड। बस यहाँ पे शो क्या करते हैं, कॉमन वैल्यू से हमने डिवाइड कर दिया। देखिए ये किस लिए यूज होता है, मतलब जहाँ पे वैल्यूज आपके पास लार्ज होती जाएंगी, थाउजेंड टेन थाउजेंड इस फॉर्म में, तो वहाँ पे आप कॉमन वैल्यू से जब डिवाइड कर दोगे तो कैलकुलेशन आपकी क्या हो जाएगी, लेस हो जाएगी, क्लियर। वहाँ पे कोई भी आपको कैलकुलेशन करने की ज़रूरत नहीं होगी।
नेक्स्ट आता है मीडियन। मीडियन अगर आपके पास किस फॉर्म में आपके पास डाटा है अनग्रुप, कैसे दे रखा है आपको डाटा अनग्रुप, क्लियर। तो उसमें आप कैलकुलेट करोगे मीडियन अगर नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन इवन है और अगर नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन आपके पास ऑड है। क्या है नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन ऑड, ठीक है। यहाँ नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन क्या है, इवन है, क्लियर। जैसे डाटा आपको इस फॉर्म में गिवन है 20, 30, 10, 40, 50, ठीक। इसका मीडियन फाइंड करना है, मिडिल वैल्यू फाइंड करनी है। कैसा है, अनग्रुप डाटा है, अनग्रुप डाटा है, क्लियर, मतलब क्लास इंटरवल की फॉर्म में नहीं है। तो आप क्या करोगे, सबसे पहले काउंट करोगे कितने नंबर है, कितनी यहाँ पे ऑब्जर्वेशन है, 1 2 3 4 5, कितनी ऑब्जर्वेशन 5। कौन सा केस है, ऑड का केस है। फॉर्मूला होता है N plus one upon two T H, clear. N की प्लेस पे 5, 5 प्लस 1 6, 6 अपॉन 2 3। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, थर्ड टर्म में आपके पास क्या है, यहाँ पे थर्ड टर्म में देखिए पहले आपको क्या करना होगा, ऑर्डर में अरेंज करना होगा, मतलब अनग्रुप डाटा है ना हमारे पास, तो ऑर्डर में अरेंज करोगे आप, कैसे ऑर्डर में, असेंडिंग कर लो या डिसेंडिंग कर लो। तो असेंडिंग में आप अगर करोगे, यहाँ पे सबसे स्मॉलेस्ट क्या है, 10 है, उसके बाद 20, उसके बाद 30, उसके बाद 40, उसके बाद 50। तो यहाँ पे आपको फाइंड क्या करना है, थर्ड टर्म। थर्ड टर्म में क्या है, 30, 30 क्या है हमारा आंसर, 30 क्या है मीडियन, 30 क्या है मीडियन है। कैसे फाइंड करा आपने, अनग्रुप डाटा था, केस था कौन सा, ऑड का, फाइंड कर लिया n plus one upon two T H फॉर्मूले से, ठीक है। नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन इवन है, सपोज कर लिया यहाँ पे 60 और ऐड हो गया, ठीक है, 6 हो गई ऑब्जर्वेशन। तो इवन के केस के लिए फॉर्मूला है हमारे पास n upon two T H, ठीक है, plus n upon two plus one T H upon two, ये फॉर्मूला है इसका, किसका, इवन का case. Observation 6, 6 upon two 3, third term plus 6 upon two 3, 3 plus 1 4, fourth term upon 2, ये फॉर्मूला है पूरा, n by two plus n by two plus one, मतलब जो भी टर्म होगी उसको पुट कर देंगे upon 2, clear. Third term क्या है, असेंडिंग में अरेंज करा तो ये 50 के बाद क्या होगा 60, असेंडिंग में अरेंज करा या डिसेंडिंग में। थर्ड टर्म क्या है 30, फोर्थ टर्म क्या है आपके पास 40 upon 2, 70, 40 plus 30 70, 70 upon 2 35, 35 क्या है आंसर, 35 क्या है आंसर, क्लियर। तो यहाँ पे आपका मीडियन क्या हो गया, इवन का था ना, एक ऑब्जर्वेशन और ऐड कर दिया जिसकी वजह से क्या हो गया मिडिल वैल्यू 35, क्लियर। नेक्स्ट आता है हमारे पास, तो आपको क्लियर हो गया मीडियन हो या मीन हो या मोड हो, उसमें आपको सिर्फ मेजर क्या करना है, सेंट्रल टेंडेंसी को। लास्ट है हमारे पास यहाँ पे यहाँ पे मीडियन एक फॉर्मूला होता है जहाँ पे ग्रुप डाटा हो, ठीक है, मीडियन को ही फाइंड करना है आपको, लेकिन डाटा कैसा है आपका, ग्रुप डाटा। कैसा है, ग्रुप डाटा, क्लास इंटरवल की फॉर्म में होगा हमारे पास, क्लास इंटरवल, ठीक है। तो इसके लिए फॉर्मूला बस आप लिख लो, बाद में हम डिस्कस करेंगे इसके बारे में। L plus N by two minus C F upon F, ठीक है, अपॉन एफ इंटू एच, ये हो गया आपका मीडियन। किसके लिए, जहां पे आपके पास डाटा कैसा होगा, group data. L lower limit, इतना लिख सकते हो आप। एल क्या है हमारे पास यहाँ पे, लोअर लिमिट, ठीक है। एन क्या है, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन, ठीक है। और सी एफ क्या है हमारे पास, सी एफ क्या है, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, हाइट क्या है, एच, मतलब एच क्या है, हाइट, ठीक है। तो वो सब हम डिस्कस करेंगे आगे। एन क्या है, टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन, ठीक है। एफ क्या है, फ्रीक्वेंसी इंटू एच, क्या कैलकुलेट होगा आपका, मीडियन, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास यहाँ पे बात आती है किसकी, मोड की। मोड, मोड क्या है, मोस्ट फ्रीक्वेंटली ऑब्जर्वेशन। अगर आपके पास अनग्रुप डाटा दे रखा है जैसे 20, 10, 30, 40, 50, 60 इस फॉर्म में, ठीक है, और 10, तो यहाँ पे एक अनग्रुप डाटा है, ठीक है, काउंट करिए 1, 20 वन टाइम है, 10, 1 और 2, 30 वन टाइम, 40 वन टाइम, 50 वन टाइम, 60 वन टाइम, लेकिन 10 टू टाइम से, 10 कितने टाइम से, 2 टाइम से, मतलब इसकी फ्रीक्वेंसी क्या है, 2, तो मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी जिसकी होगी वही क्या होगा, मोड। तो 10 क्या होगी इसका आंसर। ओके, ये तो बात हो गई अनग्रुप डाटा की, लेकिन ग्रुप डाटा दे रखा है आपको, कैसे दे रखा है, ग्रुप डाटा, तो उसके लिए आप क्या करोगे, यहाँ पे मोड है, ठीक है, एल प्लस, ठीक है, मोड के लिए आपके पास ये हो जाएगा L plus F one minus F naught upon, ये अपॉन जो है ना आपके पास वो F one minus F naught upon two F one minus F naught minus F two into height, ये हो जाएगा आपका मोड। किसके लिए, जहां क्लास इंटरवल गिवन है, क्या गिवन है, क्लास इंटरवल गिवन है हमारे पास, तो उसके लिए आपका मोड कैलकुलेट होगा आपका फॉर्मूले के through, L plus F one minus F naught upon two F one minus F naught minus F two. देखिए एफ वन क्या है, प्रीसीडिंग वाली फ्रीक्वेंसी, एफ टू क्या है, सक्सीडिंग वाली फ्रीक्वेंसी, क्लियर। तो वो सब हम डिस्कस करेंगे। यहाँ पे मॉडल क्लास होगी, मॉडल क्लास के सामने जो फ्रीक्वेंसी होगी वो क्या होगी आपके पास, एफ नॉट, ठीक है, लोअर लिमिट उसी की सिलेक्ट करेंगे, हाइट, क्लास साइज, क्लियर। इसी तरीके से यहाँ पे बात करें मीडियन की, एल क्या है, लोअर लिमिट, एन क्या है, number of observation, C F सी एफ और हाइट, हाइट क्या होगा, साइज, एफ क्या होगा यहाँ पे, जो आपके पास एन अपॉन टू कैलकुलेट करा, ठीक है, एन अपॉन टू कैलकुलेट करा, सपोज कर लिए यहाँ पे फाइव आ गया, फाइव आ गया। अब मतलब फिफ्टी या फाइव हंड्रेड जो भी वैल्यू आ रही है, यहाँ पे आपके पास हमने क्लास इंटरवल ड्रॉ करा होगा, उसकी फ्रीक्वेंसी होगी, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी ड्रॉ करेंगे, ठीक है, एन अपॉन टू की वैल्यू फिफ्टी आ गई, तो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी में चेक करेंगे कहाँ फिफ्टी लाई कर रहा है। यहाँ पे हमने ड्रॉ करी थी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, नहीं करी, ठीक है। अगर इसी को हम ड्रॉ कर लेंगे, ये हो गया twenty, thirty, twenty plus thirty, fifty, fifty plus forty, ninety, ninety plus fifty, one forty, इस फॉर्म में। तो यहाँ पे आपका सपोज कर लिए यहाँ पे mid value N by two आपका क्या आ गया, यहाँ पे सिक्सटी फाइव आ गया, तो सिक्सटी फाइव कहाँ लाई कर रहा है, इस नाइन्टी में, ओके। तो नाइन्टी हमारे पास क्या हो गई वैल्यू, नाइन्टी हो गई हमारे पास इसकी, नाइन्टी मतलब नाइन्टी में लाई कर रहा है हमारे पास, उसके नाइन्टी हो गई मॉडल क्लास। अब इसमें आप जो भी वैल्यू होगी उसको पुट कर दिए, ठीक है। वैसे मॉडल क्लास नहीं होगी, मीडियन क्लास होगी, ठीक है। मीडियन के लिए फाइंड कर रहे हैं ना, N by two, N by two, okay. यहाँ पे ये चीज़ क्लियर होगी आपको, इसका चेक कर लेंगे आप। कैसे चेक करोगे आप यहाँ पे क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, जो भी प्रीसीडिंग वाली फ्रीक्वेंसी होगी वो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी आ जाएगी हमारे पास, क्लियर। तो ये आपके पास हो जाएगा इसका कॉन्सेप्ट। एक कॉन्सेप्ट और है हमारे पास, जो भी रिलेशन है हमारे पास, थ्री मीडियन जो होगा आपका वो इक्वल होगा टू मीन प्लस मोड के, टू मीन प्लस मोड, ठीक है। इसको इस फॉर्म में याद रखिए, three two one, median mean mode, three median is equals to two mean plus mode. मतलब कोई दो चीज़ें आपको गिवन है, मीडियन और मीन, मोड फाइंड करना है, ठीक है, या मोड मीन गिवन है, मीडियन फाइंड करना है, तो इस फॉर्मूले के थ्रू आप डायरेक्ट फाइंड कर सकते हैं, क्लियर। तो ये पूरा Basic Introduction आपका, ठीक है, किसका, Statistics का, इस वीडियो में हमने कवर कर लिया है। नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे इससे related questions. Okay, thank you.